देस भर में जारी लोकडाउन के बीच लोगों का मनुरंजन करे जीवन बसर करने वाले किन्रों का हालात आर्थिक रूप से बिगड़ने लगी है बताते चले की वर्सों से किनर समाज के लोगों का मुख्य पेसा रहा है कि वा लोगों का मनुरंजन कर और उनी के दिये हुए आर्थिक मदद पर अपना गुजर बसर करते थे लेकिन देश में कोरोना बंदी लागू होने के बाद रेलेवम सरकमार्ग से चलने वाले वाहन बंद कर दिये गए और इन लोगों की रोजी रोटी भी छिन गई लंबे समय से चले आ रहे लोगडाउन से इनकी जमा पुंजी भी धिरे-धिरे खत्म हो गई और या बुकमरी के कगार पर आ गए बेगुसराय के जेडियू के जिलादक्ष भूमिपाल राय को जब किन्रों के इस बिगरते हालात के समद में जानकारी मिली तो मानवता दिखाते हुए भूमिपाल राय ने किन्रों के बीच दस दिनों के रासन का वित्रन किया सांथ ही सांथ आर्थिक रूप से भी मदद की भूमी पाल राय ने कहा कि कोरोना बंदी तक इनकी मदद लागातार की जाए मदद मिलने के बाद किन्नर समाज के लोगों ने कोरोना संबंदीत गीतगा कर लोगों का मनुरंजन भी किया तता भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी एवं बिहार के मुखे मंत्री नितीश कुमार के द्वारा कोरोना वैरस से लड़ने के लिए चलाई जा रहे हिमोहिं की बुरी बुरी परसंसा की हरे रामदाश्टुडे विहार निवच बेगुसराई हरे द्वार की कि यह किनर समाज भी हमारे समाज का एक अभिन अंग है और यह पूरी तरह से लोगों के मदद पर आधारित इनका जीवन है और जब लॉक डॉन हुआ तो पूरा चुकी यह रेलगारी और मेहा जो रेलवें स्टेशन है बजार है वहां मांकर इन लोगों का दिर्गा चलता था तो हम लोग को जब पता चला कि यह लोग डॉन में काफी प्रभावित है और इनके साथ भुक्मरी की समस्या है तो हमारी टीम जो मैं बेगुश्राय का बेटा हूँ आगे आया हमने उस दिन लोगों के बीच पका हुआ भोजन भी पहुचाया समय एक एक सौर रोपिया भी दिया गया और आज इनको हम लोगों ने दस दिनों का राशन मोहलिया कराने का काम किया है ताकि लॉक्डाउन अब धी थक हम इनका हमारी टीम ख्याल रखे भी और लॉक्डाउन के बाद जब सब कुछ खुल जाएगा तो समान लोगों के तरह करुछ स्कंदितरब जय इस मारी दोर में पहुलों कि अ